जब से ऑस्कर की न्यूज़ आना शुरू हुई तब से हर इंडियन सिनेमा देखने वाले बंदे के दिमाग में एक नाम गोल गोल घूम रहा है, RRR एस एस राजामौली का मैजिकल सिनेमा, जिसने फाइनली इंडिया को दुनिया के सबसे बड़े अवार्ड्स में ले जाके खड़ा कर दिया। अंग्रेज पागल हो गए इस फिल्म के लिए। लेकिन इस शोर शराबे में हम लोग एक नाम को पीछे छोड़ा है, वो जिसके बारे में बात बहुत कम हुई, लेकिन हिस्ट्री में इसका नाम लिखा जा चुका है परमानेंटली। The elephant whisperers ये पहली इंडियन प्रोडक्शन फिल्म बन चुकी है जिसने ऑस्कर अवार्ड अपने नाम लिख दिया है। फाइनली वो सपना जिसके लिए हमने ऑलमोस्ट सौ साल तक इंतजार किया, वो आज हकीकत में बदल चुका है। The elephant whisperers नाम तो आपने सुन लिया, पढ़ लिया, लेकिन ये फिल्म है किस बारे में, कहानी क्या है और स्पेशल क्यों है ये, वो भी इतनी कि सीधा ऑस्कर मिल जाए, सब बताऊंगी। कहानी शुरू होती है तमिलनाडु के जंगल से, जहां खुशी खुशी तीन लोगों का छोटा सा परिवार रहता है, पति पत्नी और उनका बेटा। ये आखिरी वाला शब्द बेटा, ये सुनने में जरा सा भी अजीब नहीं लगा होगा ना आपको, लेकिन देखने में पक्का लगेगा, क्योंकि ये बेटा कोई इंसान नहीं है मेरी आपकी तरह, ये हम लोगों से भी ज्यादा समझदार एक हाथी है, एलिफेंट, जो इंसानों के साथ रहता है। क्या सोच रहे हैं, इतना बड़ा जानवर जो गलती से सामने भी आ जाए तो हम लोग डर के भाग जाएंगे उल्टे पैर, वो इंसान के साथ कैसे? इसके पीछे एक बहुत डरावना पास्ट है, ऐसी भयानक कहानी जिसमें ना जाने कितने हाथियों की मौत का किस्सा छुपा हुआ है। जंगल के बारे में आप सोचते हो तो सिर्फ बढ़िया बढ़िया बातें आती है ना दिमाग में, अरे वहां जाएंगे तो एडवेंचर मिलेगा, क्या कमाल का व्यू दिखेगा, लकी हुए तो शेर चीता भालू, क्या पता कोई वाइल्ड लाइफ देखने को मिल जाए, पूरी की पूरी सफारी करते हैं लोग इस उम्मीद में। लेकिन कभी सोचा है आपने कि इस जंगल में रहने वाले लोग अपना पेट कैसे भरते हैं, खाना कहाँ से मिलता है जिससे ये लोग जिंदा बच जाते हैं? ये दो चेहरे देखो आप, कितने मामूली साधारण और मजबूर टाइप के लग रहे हैं ना, बेचारे ये क्या ही किसी की मदद कर लेंगे। आप यकीन करोगे अगर मैं आपको बताऊं, सुपरमैन, बैटमैन, स्पाइडरमैन ये सब फिल्मों में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन रियल लाइफ में सुपर हीरोज कुछ ऐसे दिखते हैं। इनकी स्पेशल पावर क्या है यही सोच रहे हो? इनके पास बंगला, गाड़ी, बैंक बैलेंस नहीं है, इनके पास प्यार है जो एक हाथी को इंसान पे भरोसा करवा सकता है। जब इस फिल्म को देखना शुरू करोगे ना आप, वादा है मेरा पूरा नजरिया बदल जाएगा इंसानों को देखने के बारे में। बस यही है इस फिल्म की ताकत कि आपके दिमाग में बैठी हुई बहुत सारी गलतफहमियों को दूर करने की ताकत रखती है। ऐसी कहानी उठा के बड़े स्क्रीन पे लेके जाना जो शायद कोई जानता भी नहीं है कि दुनिया में ऐसे लोग एग्जिस्ट भी करते हैं। नहीं, वहीं रुक जाओ, इससे पहले कि आप सोच बैठो कि ये कोई नॉर्मल डिस्कवरी, नेशनल ज्योग्राफिक जैसी बोरिंग पढ़ाई लिखाई वाली डॉक्यूमेंट्री है। जी बिल्कुल नहीं, सच बता रही हूँ, इंटरेस्टिंग चीज है, बहुत बढ़िया। एक सेकंड भी आपको बोरिंग फील नहीं होगा क्योंकि कहानी बहुत अलग है। जैसे बचपन में दादी नानी सुनाती थी ना, उस टाइप का मजा आएगा अंदर, क्योंकि जो बातें आप देख सुन रहे हो उसकी आदत नहीं है नॉर्मल लाइफ में। बस इसी डिफरेंट कुछ हटके नया ट्राई करने की मेहनत ने इंडिया को अपना पहला ऑस्कर दिला दिया है किसी डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए। तालियां बजती रहनी चाहिए। तो अब सबसे जरूरी चीज जिसका जवाब आप वीडियो की शुरुआत से ढूंढ रहे हो, इस फिल्म को आप इजीली देख सकते हो netflix पे। और हाँ, good news, film Hindi dubbing में भी मिलेगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। प्लस बढ़िया चीज, फिल्म सिर्फ 40 मिनट की है तो ज्यादा टाइम निकालने की झंझट भी खत्म। लेकिन प्रॉमिस करती हूँ मैं, ये 40 मिनट जिंदगी भर याद रखोगे आप। चलो बॉस, फाइनली हम भी बोल सकते हैं कि ऑस्कर कौन सी बड़ी बात है, हम भी जीते हैं, वो भी एक दिन में दो दो। आगे आगे देखो होता है क्या, हॉलीवुड सावधान। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.